हेलो बच्चो कैसे हो आप आज हम क्लास पौत रीडिंग कैम्पेन नुमरेशी की वर्कशीट नमबर दो हल करेंगे बच्चो आप जानते हैं कि आपकी रीडिंग अभियान के तहत वर्कशीट आ रही हैं आज वरक्षीट नमबर दो करेंगे तो चलिए वरक्षीट हल करते हैं यह गई चित्र को एक जैसा बनाने की कोशिश गी गई थी परन्तु बनाते समय चित्र दो में कुछ गलतिया हो गई है आप किनी चार गलतियों को ढूंड कर अपने अध्यापक या अध्यापिका के साथ साजा कीजिए तो बच्चों आप देख सकते हैं यहाँ पर दो चित्र दिये गए हैं चित्र एक और चित्र दो चित्र एक को बनाने के बाद जब चित्र दो को बनाये गया तो उसमें कुछ गलतियां हो गई थी आपको कुल चार गलतियां ढूंडनी है आपकी स्वीधा के छाय लिए मैंने चित्र 2 में 4 गलतियों को दूंड़ा है पहली गलती यहां आप देख सकते यह पहले चित्र में यहर ढलग है और यहां पर दे, परख यह पर इसके बाद तीसरी गलती यहाँ पर window के design में यहां window में आप देख सकते हैं पीछे कुछ दिखाई दे रहा है जबकि यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है उसके बाद चोथी गलती है यहां मूछ हो की आप देख सकते हैं पहले चित्र में मूछे चोटी है और इस चित्र में मुझें बड़ी है चलिए यहां हमने चार गलतियां ढूंड ली है अब आगे बढ़ते हैं मम्मी का मॉबाइल अनाया आज जब विद्याले से वापस आ रही थी तो उसकी अध्यापिका ने अपना मॉबाइल नमबर उसे लिख कर दिया और कहा कि घर जाकर मम्मी से बात करवा देना घर पहुँचकर अनाया ने मम्मी को फोन लिया और उन्हें मैडम से बात करने को कहा अध्यापिका द्वारत दिया गया नमबर है 9765284321 जिसे 9765284321 पढ़ सकते हैं अब यहाँ पर इस मॉबाइल नमबर को मिलाने के बार अनाया को कौन सा अंक एक से ज़्यादा बार दबाना होगा तो यहाँ पर कहा गया है कि अनाया अगर इस नमबर को मिलाएगी तो कौन सा अंक एक से ज़्यादा बार दबाना होगा तो बच्चों आप देख रखते हैं यहाँ पर जो दो अंक है वो एक से ज़्यादा बार आया है तो यहाँ हम लिखेंगे अंक दो को एक से ज़्यादा बार दबाना होगा आगे है इस मॉबाइल नंबर को मिलाने के लिए कौन से अंक की आवशकता नहीं होगी तब हमें यह बताना है कि इस मॉबाइल नंबर को मिलाने के लिए कौन से अंक की आवशकता नहीं होगी आप देखेंगे ध्यान से मॉबाइल नंबर को तो पाएंगे कि अंक जीरो की आवशकता नहीं होगी चलिए आगे दिये गए नमबर में से तीन अंकों की सबसे चोटी संख्या कौन सी होगी अब जो ये नमबर दिया गया है इस में से आपको तीन अंकों की सबसे चोटी संख्या ग्यात करनी है पहला दिया गया है रूल अंकों की आवरती के साथ किया आप अंकों की आवरती आप अंकों को धोरा सकते हैं तो यहाँ पर हम लिखेंगे 111 और दूसर दिया गया है अंकों की आवरती के बिना तो यहाँ पर हम लिखेंगे 123 अब दिये गए मोबाइल नमबर में से पांच तीन अंको वाली संख्याएं जो की 400 से कम हो लिखनी है तो यहाँ पर आप तीन अंको वाली पांच संख्याएं लिखेंगे जो 400 से कम है आपकी सुविधा के लिए मैंने यहाँ लिखी है संख्याएं लिखने के बाद अब यहाँ कहा आगया है इन संख्याओं को बढ़ते क्रम में लगाईए अब जो हमने संख्याएं लिखी हैं इन्हें बढ़ते क्रम में लगाईए तो यहाँ हम इसे बढ़ते क्रम में लगाएंगे तो सबसे पहले आएगा 1203 फिर 132 उसके बाद 213 फिर 231 फिर 312 और फिर 321 मैंने यहां 5 से ज्यादा 6 संख्या लिखी हैं अब यहां आगे कहा गया है इन संख्याओं को घर्टे क्रम में लगाईए अभी हमने बढ़ते क्रम में लगाया था अब हम इने घर्टे क्रम में लगा दहुन के सबसे पहले क्या आएगा 321 312 232 132 इस अब यहां आगे आगए कि अपने घर की किसी दाल्टन कि मोबाइल नम्बर लिखी है तो बच्चों इहां पर आप अपने घर के सदाल्टन का मोबाईल लॉम लिखेंगे उसके बाद आपके मोबाईल नमबर कौन संख्य कि इस तालिका में इस प्रकासे नमबर लिख लेंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो और जीरो अब एक एक बार आया है तो एक बार लिखेंगे दो एक बार आया है तो एक बार लिखेंगे तीन एक बार नहीं आया है तो जीरो लिख देंगे चार एक बार आया है तो एक बार पांच दो बार आया है तो दो बार लिख देंगे छे एक बार आया है तो एक बार लिखेंगे साथ एक बार आया है तो एक बार लिखेंगे आठ नहीं आया है तो जीरो लिखेंगे नो दो बार आया है तो दो लिखेंगे और 0 एक बार आया है तो एक बार लिखेंगे तो बच्चो ये वर्कशीट यहां कम्पलीट होती है अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें अन्य विश्यों पर बने हमारे लेटेस्ट वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहे हमारा चैनल नोलेज किंगडम थैंक यू